हेलो बच्चों, ओके, तो अब हम क्लास स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो जिसने अभी तक ज्वाइन नहीं करा है वो बाद में देख लेगा रिकॉर्डिंग। अब हम स्टार्ट करते हैं, अब ज़्यादा टाइम नहीं है हमारे पास, ठीक है। तो आज का हमारा चैप्टर है ट्वेल्थ चैप्टर, जो कि है इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। तो ये है एक फिजिक्स का चैप्टर, ठीक है। तो चैप्टर नंबर ट्वेल्व करने जा रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी। और बेसिकली इस चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे, देखो नाम से ही पता लग गया होगा इलेक्ट्रिसिटी का मतलब क्या होता है, यही बिजली है ना, बिजली। तो फिर हमारी जो बल्ब चलती हैं, हमारे जो इलेक्ट्रिक फ़ैन चलते हैं, कूलर चलते हैं, ठीक है, एसी चलता है, या फिर हम ले सकते हैं किसी भी चीज़ का एग्जांपल, हमारे जो मिक्सी होती है, है ना, जार मिक्सी जो होते हैं, मिक्सी जार जहाँ पर हम जो है चटनी वगैरह बनाते हैं, कोई भी चीज़ आजकल तो मैक्सिमम चीज़ें जैसे कि चार्ज कर रहे हैं हम फ़ोन को तो चार्जर चाहिए हमको, तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ करती हैं चीज़ें, है ना, तो इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ करती हैं, ठीक है। तो फिर इतना सबको क्लियर हो गया, ठीक है। तो कमेंट्स में साथ साथ पूछते रहना इस लाइव चैट सेक्शन में, किसी को कोई भी डाउट हो तो, ठीक है, मैं तुम्हें मैसेज करके बता दूंगी, ठीक है। तो इतना क्लियर हो गया सबको, बेसिक्स तो क्लियर हो गए और नाम से ही सबको पता लग गया होगा इलेक्ट्रिसिटी होता क्या है। तो यहाँ कुछ हमें पॉइंट्स बता रखे हैं कि electricity has an important place in modern society, it is a controllable and convenient form of energy. अच्छा, इलेक्ट्रिसिटी क्या है, क्या है electricity? It's a form of energy, energy की ही ये एक फॉर्म है, ठीक है, it's a form of energy, ठीक है। सभी याद रखेंगे कि it's a form of energy only, ठीक है। और ये तो हम सबको पता ही है कि भाई मॉडर्न सोसाइटी जो है, हमारे आजकल का जो ज़माना है उसमें इलेक्ट्रिसिटी का तो बहुत रोल है, ठीक है। बिना बल्ब के आजकल, बिना पंखे, एसी, कूलर, इन सब के बिना आजकल रहना बहुत ही एक तरह से मतलब ये हमारी लाइफस्टाइल का पार्ट बन चुके हैं, ठीक है। सो ये हमारे मॉडर्न सोसाइटी में एक इंपॉर्टेंट प्लेस रखती है इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। So it is it is for a variety of uses in homes, schools, hospitals, industries and so on. Hospitals में कुछ मशीनरीज होती हैं, इंडस्ट्रीज़ में, फैक्ट्रीज़ में जो बड़ी बड़ी मशीन्स होती हैं, तो इलेक्ट्रिसिटी का ओवरऑल यूज़ करके ही वो चलती हैं, ठीक है। सो ये सब बेसिक पॉइंट्स हैं। इलेक्ट्रिक करंट एंड सर्किट पे चलते हैं। We are familiar with air current and water current, ठीक है। तो ये करंट क्या होता है, देखो एयर करंट और वाटर करंट बेसिकली बातें करते हैं ना कि एयर करंट मतलब बेसिकली करंट का मतलब होता है उसका भाव होना, मतलब वो चलना, फ्लो एक तरह से, ठीक है। एयर फ्लो, वाटर फ्लो, एक तरह से करंट का मतलब ये होता है, ठीक है। So we know that, just a second, yes, we know that flowing water constitute water current in rivers. Similarly if the electric charge, अब देखो मैंने क्या बताया, फ्लो, किसी चीज़ का फ्लो है ना। अ, तो अगर मैं वाटर की बात कर रही हूँ, वाटर करंट की बात कर रही हूँ, या फिर अगर मैं एयर करंट की बात कर रही हूँ, तो करंट मीन्स एयर का, एयर का फ्लो होगा, ठीक है। सो, करंट का ओवरऑल मतलब होता है किसी चीज़ का फ्लो होना, ठीक है। तो similarly electric charge, electric flow की अगर मैं बात करूँगी तो देखो यहाँ पर, ठीक है, अब देखो यहाँ if the electric charge flows through a conductor, conductor क्या होता है, कंडक्टर को याद रखना, यहीं पर लिखेंगे अपनी एनसीईआरटीज में। कंडक्टर क्या होते हैं, these are like the metals, basically metals he conductor होते हैं कि, uh, मेटल्स एक तरह से एग्जाम्पल है कंडक्टर के। These are the substances, ठीक है, आप डेफिनेशन लिख लो, सब्सटेंसेस विच कंडक्ट्स इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, जो कि इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं। So substances which conducts electricity, ठीक है, सो वो क्या हो गए, conductors, for example through a metallic wire, ठीक है। सो, एग्जाम्पल में मैं ये भी दे सकती हूँ, मेटल में से कोई भी, जैसे कि, um, बीट आयरन और सिल्वर और gold, anything, these are the examples of conductor. Conductor basically इसमें से हमारा जो इलेक्ट्रिक करंट है, इलेक्ट्रिक फ्लो हो सकता है, ठीक है। So say that there is an electric current in the conductor in a torch. Torch, torch भी हमारी जो है लाइट एनर्जी बैटरी यूज़ करती है, है ना। सो सेल्स होते हैं वहाँ पर। So we know that cells और a battery when placed in a proper order provide flow of charges और an electric current through torch bulb to glow. ठीक है, ये भी हमें पता है कि टॉर्च में क्या चाहिए हमें, बैटरी, सर्किट पूरा लगता है, बैटरी सेल्स वगैरह यूज़ होते हैं वहाँ पर, ठीक है। तो उनको एक प्रॉपर हमें अरेंजमेंट करनी होती है उन बैटरी सर्किट्स की, ताकि हमारा जो इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो है वो बन सके, टॉर्च हमारी चल सके, ठीक है। So we have also seen that torch gives light only when there its switch is on. अच्छा, अब ऐसा क्यों होता है कि जब स्विच ऑन होगा या ऑफ का, मतलब हमारे पास कंट्रोल है overall, it's a beneficial point for us कि स्विच ऑफ है तो वो नहीं चलेगा और स्विच ऑन है तो वो चलेगा, लेकिन ऐसा क्यों होता है, क्या कभी सोचा है? ठीक है, एक स्विच ऐसा क्या करता है? बेसिकली स्विच क्या होता है, देखो यहाँ एक तरह से डेफिनेशन दे रखी है स्विच की।
What is switch? Switch is a switch makes conducting link between the cell and the bulb, ठीक है। सो, हमारे पास जो सेल है और उसके, अ, यहाँ पर हमारे पास जो बल्ब है उसके बीच का एक तरह से कंडक्टिंग लिंक होता है क्या, स्विच, ठीक है। A continuous and closed path of an electric current is called an electric circuit. This is very important. Closed path होना चाहिए और कॉन्टिन्यूअस होना चाहिए, ठीक है। This is very important. In, in lines को ना, इन पॉइंट्स को मार्क कर लो कि कॉन्टीन्यूअस होना चाहिए, क्लोज्ड होना चाहिए इलेक्ट्रिक करंट का पाथ, उसी को हम क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रिक सर्किट बोलेंगे। Now if the circuit is broken, देखो मैंने क्या कहा कि भाई क्लोज होना चाहिए, लेकिन अगर कंडीशंस में अगर ये सर्किट टूट जाएगा, ठीक है, और the switch of the torch is turned off, the current stops flowing and the bulb does not glow, ठीक है। तो दो कंडीशन हो सकते हैं जहाँ बल्ब नहीं ग्लो करेगी। पहला कि वो सर्किट ही टूट गया, दूसरा कि हमने बेसिकली स्विच ऑफ करा है तो बल्ब ग्लो नहीं करेगी, ठीक है। So how do we express electric current? Electric current is expressed by the amount of charge flowing through a particular area in unit time, ठीक है। सो, देखो अभी ध्यान से सुनो सभी बच्चे, ठीक है। इसके बाद जो है क्लास के बाद जो है होमवर्क दूँगी मैं, बीच बीच में फॉर्मूलेज बताऊँगी जो कि इंपॉर्टेंट है। ये जो पॉइंट्स मार्क करा रही हूँ ये इंपॉर्टेंट है ना, एनसीईआरटी में ये सभी की मार्क होने चाहिए, ठीक है। सो, ये जो अभी मैंने आपको बताया था कॉन्टीन्यूस क्लोज्ड पाथ, और ये मैंने बताया था कि, अ, हमारे पास, अ, बल्ब अगर ग्लो नहीं करी तो रीजंस क्या-क्या हो सकते हैं। पहला हो सकता है कि सर्किट कहीं से टूटा हुआ है, या फिर सिंपली कि स्विच यहाँ पर ऑफ हो रखा है, ठीक है। सो ये जो पॉइंट्स बता रही हूँ ना, जिन पे मैं थोड़ा फोकस डाल रही हूँ, वो मार्क होने चाहिए, याद होने चाहिए, ठीक है। सो now electric current क्या होता है? Electric current is expressed by the amount of charge flowing through a particular area, ठीक है। इलेक्ट्रिक करंट क्या है? इलेक्ट्रिक करंट देखो, electric current is expressed by the amount of charge flowing, ठीक है, amount of charge flowing through a particular area in unit time, यानी कि rate, rate of amount of charge flowing. Overall यही चीज़ होगी, it is a rate of flow of electric charges. This is what I want to tell you, rate of flow of electric charges. Clear? तो ये हमें क्या मिल गई यहाँ पर, दूसरी डेफिनेशन मिल गई, ठीक है। और इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग क्या है, अब मुझे क्या पता लगा यहाँ से, इलेक्ट्रिक करंट की डेफिनेशन क्या होता है? Electric current rate of flow of electric charges, ठीक है।
In circuits using metallic wires, electrons constitute the flow of charges. ठीक है, अब ये इंपॉर्टेंट है कि electrons constitute the flow of charges, यानी कि इलेक्ट्रॉन्स ही क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन्स ही मूवमेंट शो करते हैं, ठीक है। However, electrons were not known at the time when the phenomena of electricity was first observed. So electric current was considered to be the flow of positive charges and the direction of flow of positive charges was taken to be the direction of electric current. So यहाँ पर ना बेसिकली चार्ज की डायरेक्शन की बात आ गई इस वाले पैरा में, ठीक है, इस वाले यहाँ पर लाइंस में, इस कॉन्सेप्ट में क्या कहा गया है कि जब पहली बार हमने इलेक्ट्रिक करंट की डिस्कवरी हुई थी ना, मतलब इलेक्ट्रिसिटी की, तो बेसिकली वहाँ पर पता नहीं था, ठीक है, let's suppose this to be your container, ठीक है, तो यहाँ क्या कहना चाह रहे हैं कि पहली बार जब वहाँ पता लगा था ना कि इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो रही है, जब फिनोमिना इलेक्ट्रिसिटी का पहली बार ऑब्जर्व करा गया था उस टाइम, ठीक है, उस टाइम जो है इलेक्ट्रॉन्स का नहीं पता था कि ये क्या होते हैं, ठीक है, they are not known that time, ठीक है। सो उस टाइम क्या करते थे, flow of positive charges was taken to be the direction of electric current, यानी कि जो positive charges, let's suppose positive charges इस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, तो यही डायरेक्शन क्या ले ली जाती थी, डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, ठीक है। Conventionally, in an electric circuit, the direction of electric current is taken as opposite to the direction of the flow of electrons. देखो पॉजिटिव, अब बेसिकली कॉन्सेप्ट ना ये डिटेल में 11th में आता है, एक तरफ एनोड है, एक तरफ कैथोड है, ठीक है, तो एक टाइप कैथोड है या एनोड है, ठीक है, अब इतनी डिटेल में नहीं जाना, लेकिन जिस तरफ इलेक्ट्रॉन्स जाते हैं उससे अपोजिट साइड में प्रोटॉन्स जाते हैं। तो मैंने क्या कहा कि भाई यहाँ मैंने क्या लेना है, प्रोटॉन्स जिस साइड मूव कर रहे हैं ना वो हमारा क्या होगा, डायरेक्शन हमें लेनी है, तो प्रोटॉन्स की डायरेक्शन लेनी है यानी कि पॉजिटिव चार्ज की। तो इलेक्ट्रॉन के रिस्पेक्ट में मैं अगर बात करूँगी तो उनका अपोजिट फ्लो की डायरेक्शन लेंगे। क्लियर एवरीवन, क्लियर हो गया सभी को? तो इस कॉन्सेप्ट में किसी को कंफ्यूजन नहीं रहनी चाहिए। क्या बताया मैंने कि भाई प्रोटॉन्स, चलो सिंपली ऐसे देख लो, प्रोटॉन्स अगर इस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं तो यही क्या हो गई, डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक करंट। अगर इलेक्ट्रॉन्स इस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, मान लो कि एक कंडीशन ये है, कंडीशन वन, ठीक है, कंडीशन टू में इलेक्ट्रॉन्स इस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, तो इस डायरेक्शन में जो इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो होगा ना, flow of electric current will taken in this direction, और इस कंडीशन में इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो लिया जाएगा इस डायरेक्शन में। क्लियर? तो इलेक्ट्रॉन जिस साइड मूव कर रहे हैं उससे अपोजिट। चलो ठीक है, तो अभी तक के लिए लाइव चैट सेक्शन में लिख दो सभी की क्लियर मुझे हो गया, जिस जिसको क्लियर है वो जल्दी से टाइप कर दो, ठीक है। सो यहाँ पर ये फॉर्मूला समराइज करते हैं और ये पहला फॉर्मूला आ गया, ठीक है। तो जो नोटबुक आपने खोल रखी है वहीं पर जल्दी से ये फॉर्मूला लिखेंगे। If a net charge Q, यहाँ से क्या पता लगता है कि क्यू is what, charge को ही क्यू से शो करते हैं। If a net charge Q flows across any cross section of a conductor, ठीक है, if net charge Q flows across any cross section of a conductor in time T, then the current I through the cross section is, यानी कि यहाँ से देखो क्या बात याद रखनी है आपको, देखो यहाँ से याद रखनी है कि this is what, this is current and this is what, this is charge and this is what, it is time. So current is what, charge per unit time is current. Current basically air current की अगर मैं बात करूँगी तो एयर का, एयर का flow per unit time. Current basically rate को डिफाइन करता है, ठीक है। सो ये 12.1 फॉर्मूला मिल गया। एसआई यूनिट पे चलते हैं अब। SI unit of charge is coulomb, charge की एसआई यूनिट, not current की। देखो करंट, देखो ये बात इंपॉर्टेंट है, करंट और चार्ज। चार्ज को किससे रिप्रेजेंट कर रही हूँ, क्यू से। करंट को किससे रिप्रेजेंट कर रही हूँ, आई से। तो चार्ज की यहाँ पर बताइए, यानी कि इस क्यू वाले की बताइए, that is coulomb, ठीक है, कूलम सी से रिप्रेजेंट करेंगे। हमारे पास जो करंट की होती है that is ampere, ठीक है। सो अब यहाँ ये इंपॉर्टेंट बात आ गई, इसको मार्क करेंगे सभी, अभी की अभी सब मार्क कर लो इस पॉइंट को कि एसआई यूनिट तो पता लग गई कूलम। अब ये किसके इक्वल होती है ओवरऑल, अगर हमें आइडिया लेना है कि भाई ये कूलम है कितना, so it is equal to the charge contained in nearly six into ten to the power eighteen electrons. Clear? It is nearly the charge in the six into ten to the power eighteen electrons. Direct question यहाँ से आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से आ सकता है कि भाई एक कूलम में इतना, अ, मतलब कितना चार्ज होता है, कितने इलेक्ट्रॉन्स के जितना चार्ज होता है, ठीक है, how many electrons, ठीक है। तो ये पूछ रहे हैं तो वहाँ एमसीक्यू के फॉर्म में आएगा, तो डायरेक्ट हमें टिक करना है six into ten to the power eighteen, ठीक है। क्योंकि देखो ये भी याद रखना है कि एक इलेक्ट्रॉन पे वन कैसे आया ये, एक इलेक्ट्रॉन पे हमें याद रखना है कि एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है, जस्ट अ सेकेंड, ओके, एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है one point six into ten to the power nine minus nineteen coulomb, तो एक कूलम में आ गए six into ten to the power eighteen electrons. Clear?
इलेक्ट्रिक करंट को एम्पेयर की यूनिट से आ, हम डिनोट करेंगे। किसके नाम के ऊपर ये डिनोट करा गया Ampere? French scientist Andre Marie Ampere, ठीक है। वन एम्पेयर is constituted, अब फॉर्मूला क्या है? Current is equals to charge, okay, current is equals to charge upon time, ठीक है। अब मुझे क्या पता है कि ये क्या है, एम्पेयर है, ठीक है, और ये क्या है, कूलम्ब है, अपॉन टाइम यानी कि सेकंड है। तो this is what, this is ampere, simple, ठीक है। स्मॉल क्वांटिटीज ऑफ करंट, छोटी क्वांटिटीज को करना है तो मिली एम्पेयर शो कर लो, माइक्रो एम्पेयर शो कर लो। मिली को एम से डिनोट करता है, माइक्रो को न्यू के सिंपल से, ये सबको पता होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर एक इंस्ट्रूमेंट आ गया, ठीक है, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट आ रहे हैं, ठीक है। पॉइंट्स की फॉर्मेट में लिखना है। अब दूसरा पॉइंट लिखना है, an instrument called ammeter. Ammeter वो इंस्ट्रूमेंट है जो कि इलेक्ट्रिक करंट को एक सर्किट में मेजर करता है। सेकेंड पॉइंट एमीटर, देखो बड़ी बड़ी हेडिंग डालोगे, ठीक है, हेडिंग डालेंगे सभी, एमीटर, ठीक है। एमीटर के दो से चार पॉइंट्स लिखवा दूंगी मैं आपको अब यहाँ पर एनसीईआरटी से ही। फर्स्ट पॉइंट लिख लिया, सेकेंड पॉइंट लिखेंगे it is always connected in series in a circuit, ठीक है, through which the circuit is to be measured, ठीक है। नाउ अब यहाँ पर देख लो, this is important point, ammeter का नहीं है वैसे इम्पोर्टेंट पॉइंट कि भाई इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक करंट की अगर मैं बात करूँ, इलेक्ट्रिक करंट की अगर मैं बात करूँ, it flows in the circuit from positive terminal of the cell to the negative terminal of the cell through bulb and ammeter, ठीक है। तो पॉजिटिव टर्मिनल से negative terminal of the cell की तरफ मूवमेंट शो करेगा, ठीक है, पॉजिटिव से ऐसे मूव करेगा और नेगेटिव की तरफ आएगा, क्लियर। तो हम, हमारे पास अगर बैटरी होती है ना तो इस तरीके से होता है, तो यहाँ से फ्लो करता हुआ नेगेटिव की तरफ आएगा, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल क्या कह रहा है, अब जल्दी से इसको डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। अब बेसिक्स समझा दिए हैं मैंने, अब थोड़ा हम स्पीड में कॉन्सेप्ट कवर कर सकते हैं। चलिए, ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, करंट कितना गिवन है, 0.5 एम्पेयर, ठीक है, 10 मिनट्स टाइम दे दिया, सेकंड में कन्वर्ट करेंगे, चार्ज निकालना है, वेरी सिंपल। क्या पढ़ा है अभी तक, I is equals to Q by T, क्या निकालना है, क्यू निकालना है, Q is equals to I into T, T को किस में कन्वर्ट करेंगे, सेकंड्स में कन्वर्ट करेंगे। It's very simple question, ठीक है। ये आप सभी के लिए ना होमवर्क है, करके लाना, ठीक है। सो, वैसे तो सॉल्यूशन दे रखा है पर very easy, it's very easy. What does an electric circuit mean, ये मैंने आपको मार्क कराया था, इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होता है, ठीक है। Define the unit of current, सब मार्क करा रखा है। Calculate the number of electrons, ठीक है, मैंने ये बताया था कि एक इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज होता है, 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. तो एक कूलम में कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे ये कैलकुलेट करके बताना है, कॉपी में सॉल्व करके, ठीक है, और फोटो भेजने हैं ग्रुप पे, ठीक है। सो सभी क्वेश्चन जो है करा रखे हैं। अब सीधा चलते हैं electric potential and potential difference पे 12.2 पे, ठीक है। सो अभी तक किसी को भी कोई डाउट है तो जल्दी से डाल दो चैट सेक्शन में, ठीक है। अब आगे चलते हैं। Okay, what makes electric charge to flow? Let us, अब, अब हमारा इलेक्ट्रिक चार्ज जो है वो फ्लो कैसे होता है और क्यों होता है? Let us consider the analogy of flow of water. चलो अब ना वाटर के फ्लो के साथ कंपैरिजन करेंगे। चार्जेस जो हैं, charges do not flow in a copper wire by themselves, just as water in a perfectly horizontal tube, uh, does not flow. ठीक है, क्या कह रहे हैं कि भाई हमारे पास एक हॉरिजॉन्टल, अ, हमारे पास एक वाटर की ट्यूब है, उसमें डायरेक्टली ऐसे वाटर फ्लो नहीं होता है ना, मतलब हॉरिजॉन्टल। अगर हमारे पास ट्यूब इस तरीके से होगी, ठीक है, और हमें मान लो वाटर का फ्लो ऐसे कराना होगा तो ये अपने आप यहाँ पर तो नहीं होगा, लेकिन हाँ यहाँ ज़रूर हो जाएगा। ये यहाँ पर कह रहे हैं कि चार्जेस जो हैं वो अपने आप कॉपर वायर में नहीं फ्लो होते हैं, मतलब कोई भी मेटालिक वायर, जैसे कि हॉरिजॉन्टल ट्यूब में वाटर अपने आप फ्लो नहीं होता। If one end of the tube is connected to a tank of water kept at higher level, ठीक है, अगर एक एंड पे हम क्या लगा दें, एक हायर लेवल का टैंक जहाँ पानी ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट है, ठीक है, water flows out of the other end of the tube. अब ऐसे ही मतलब फ्लो ऑफ चार्जेस के लिए ना conducting metallic wire the gravity of course has no role to play. The electrons move only if there is a difference of electric pressure. यहाँ पर क्या कहा है कि देखो यहाँ पर जैसे हायर वाटर कंसंट्रेशन होगी यहाँ पर, ठीक है, इससे कहाँ जाएगा लोअर वाटर कंसंट्रेशन की तरफ। ऐसे ही क्या कहा है कि जो हमारे पास इलेक्ट्रिक करंट है ना, देखो यहाँ क्या कहा गया है कि अगर वहाँ पर इलेक्ट्रिक प्रेशर का डिफरेंस रहेगा तो ही यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स करंट वगैरह फ्लो करेंगे, यानी कि वहाँ क्या हो रहा है, इनका डिफरेंस हो रहा है, किसका, इलेक्ट्रिक एनर्जी का, ठीक है, उसका पोटेंशियल बता रहा है ना वो, इलेक्ट्रिक प्रेशर क्या है, पोटेंशियल बता रहा है और उसका डिफरेंस हो रहा है, तो इसको क्या कहेंगे, potential difference along the conductor, ठीक है। तो ये हो गई डेफिनेशन कि भाई द इलेक्ट्रॉन्स मूव ओनली, मतलब डेफिनेशन तो क्या है, एक पॉइंट है समझने का। This difference of potential, uh, this difference of potential may be produced by a battery, ठीक है, तो बैटरी के थ्रू जो है करंट फ्लो होता है, कैसे होता है, क्योंकि वो पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट कर देती है, ठीक है।
The chemical action within a cell generates potential difference across the terminals of the cell. तो यही सब कुछ पॉइंट्स है मतलब पोटेंशियल डिफरेंस से रिलेटेड, ठीक है। अगर वहाँ पर कोई करंट भी नहीं आएगा ना, मतलब क्या है कहने का कि हमारे पास बैटरी क्या करती है, प्रेशर जनरेट कर देती है। और सबको पता होना चाहिए बैटरी क्या है, battery is a group of cells. Cell क्या होता है, सेल सिंगल ये होता है, ठीक है, और ये बैटरी होती है, ठीक है। सो यहाँ से ये देख लो, ये हमारे पास फॉर्मूला है V is equals to W by Q, potential difference का फॉर्मूला हो गया, ठीक है। W क्या है, वर्क डन, और Q क्या है, चार्ज है। तो ये दूसरा फॉर्मूला लिखेंगे अपनी नोटबुक में। पहला फॉर्मूला क्या लिखवाया था, Q by T, ठीक है। और ये साथ साथ लिखना है कि करंट है, ठीक है, ये चार्ज है, साथ साथ लिखोगे नहीं तो भूल जाओगे आगे जब रिवाइज करोगे, ठीक है। क्या वोल्टेज, वोल्टेज मतलब पोटेंशियल डिफरेंस, सब लिखना है साथ में। चलो, SI unit electric potential difference की किसने दी थी? एलेसेंड्रो वोल्टा ने, एलेसेंड्रो वोल्टा ने दी थी 1745। ये इनकी जो है वो दे रखी है, इनकी लाइफ टाइम दे रखा है, इटालियन फिजिसिस्ट थे वो एक, ठीक है भाई। एक वोल्ट क्या होता है, वही हम फॉर्मूले के थ्रू कि भाई देखो अब वर्क डन है, जो वर्क डन की, वर्क डन की यूनिट क्या होती है, जूल्स, ठीक है। वर्क डन की यूनिट होती है जूल, मतलब किसी भी फॉर्म एक तरह से एनर्जी है ना वर्क डन, तो इसकी यूनिट क्या हुई, जूल हुई, ठीक है। तो वर्क डन वन वोल्ट क्या होगा, work done upon, work done upon current, तो joule upon coulomb, one joule per coulomb, this is the point. ये देखो अब 12.2 क्वेश्चन, how much work. देखो ये क्वेश्चन ना ये सिंपल होता है और आपको यहाँ सोल्यूशन भी दे रखे होते हैं, तो ये आपको खुद ही करना है, इतने डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं होते, ये भी खुद करके भेजना है। बेसिकली क्या होता है यहाँ पर जो हमने अभी तक पढ़ा है उन्हीं को टेस्ट करते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ आप देख लो, name a device that helps to maintain a potential difference across a conductor, ये तीनों क्वेश्चन, ठीक है, ये तीनों क्वेश्चन पढ़ोगे, थोड़ा ध्यान लगाओगे, दोबारा रीड करोगे ना, तो ऑफकोर्स आपको आंसर मिल जाएंगे। Coming on to the circuit diagram, अब सर्किट डायग्राम को देख लो। अब हमेशा हम क्या, हम ऐसा हमेशा नहीं कर सकते कि हम पूरी बल्ब की बल्ब बना दें, ठीक है। मान लो टी ट्यूब बना दी हमने, बल्ब की बल्ब बना दें, फिर पूरी बैटरी बना दें, पूरा सर्किट इतना अच्छे से हम हमेशा ड्रॉ नहीं कर सकते। तो सर्टेन सिंबल्स डिज़ाइन करेगा, या जैसे इलेक्ट्रिक सेल का ये मैंने आपको बताया था। और हमेशा ध्यान रखना है जो बड़े वाला है पॉजिटिव एंड को डिनोट करता है, छोटे वाला नेगेटिव को। ये बैटरी है, ये प्लग, प्लग कैसे डिनोट करेंगे, ऐसे, और अगर क्लोज है तो इसमें यहाँ पर बिंदी लगा देंगे, ठीक है। एक वायर जॉइंट है तो देखो मान लो ऐसे था, ये सिंपल वायर चल रहा था और दूसरा वायर आके इस पर जॉइंट हो गया, मिल गया ना ये आके, तो ये वायर जॉइंट हो गया। वायर्स क्रॉसिंग विदाउट जॉइनिंग, ठीक है। अगर जॉइन कर रहे थे, अगर वो मिल रहे थे तो कैसे जॉइन कर रहे थे, आके इस तरीके से ज्वाइन कर रहे थे, लेकिन वो क्या कर रहे हैं, क्रॉस कर रहे हैं विदाउट ज्वाइनिंग। तो कैसे करेंगे, ऐसे इलेक्ट्रिक बल्ब को बेसिकली ऐसे दिखा देंगे, रेजिस्टर को ऐसे, वेरिएबल रेजिस्टेंस ये बाद में पढ़ाऊंगी आपको। एमीटर क्या है, सिंपली ए लिख दो, just voltmeter. Voltmeter basically voltage को मापने के लिए होता है, ठीक है। ओके, तो ये हमने पूरा रीड कर लिया। चलो अब नीचे चलते हैं, सर्किट डायग्राम ओम्स लॉ पे चलते हैं। सर्किट डायग्राम का ये हर एक पॉइंट, ये जो पूरे इलेवन के इलेवन पॉइंट्स है ना, ये नोटबुक में होने चाहिए, ठीक है। तो ये लिखा होना चाहिए और ये याद भी होने चाहिए। तो हर एक पॉइंट पे यहाँ पर होमवर्क आपको मिलता जा रहा है। ओम्स लॉ क्या कह रहा है, ओम्स लॉ रिलेशनशिप है between potential difference and and your current, ठीक है। तो अब चलते हैं, ये एक्टिविटी आप खुद पढ़ लेना। हम मेन पॉइंट पे चलते हैं। देखो ये क्या है हमारे पास, पोटेंशियल डिफरेंस यानी कि वोल्टेज है रखी है यहाँ पर, और ये करंट है। कहने का मतलब क्या है, देखो अब ध्यान से ऑब्जर्व करो इस ग्राफ को। चलो पहले रीड करवा देती हूँ मैं आपको। You will find that approximately the same value of V by I is obtained in each case. मतलब यहाँ एक्टिविटी पढ़ोगे जब पता लग जाएगा। V I graph is a straight line that passes through the origin of the graph as shown in figure. V I क्या है, कांस्टेंट रेशियो है। देखो वी आई का एक कांस्टेंट रेशियो रहता है। This is very important point. V I, V upon I is equal to constant. It is very very important. यही है एग्जैक्टली मतलब ओम्स लॉ, ठीक है। तो 1827 में German physicist George Simon Ohm, ठीक है, find out the, find out, found out the relationship between current I flowing in a metallic wire. Metallic wire में ही करंट फ्लो करता है। Potential difference across the terminals, potential difference V है, ठीक है। इलेक्ट्रिक सर्किट में मतलब क्या है कहने का कि यहाँ पर जो वोल्टेज है ना, देखो V is equals to I T पढ़ा था, ठीक है, um, uh, just a second, V is equals to I, I T नहीं, uh, sorry, V is equals to W by Q पढ़ा था अभी, है ना। Voltage is equals to work done यानी कि जूल अपॉन कूलम, ये पढ़ा था अभी। ये क्या थी वोल्टेज की, uh, हमारे पास थी वोल्टेज की जो एसआई यूनिट होती है, that, that is your, and यहाँ ओ सॉरी गाइस, वोल्टेज तो खुद ही एक यूनिट है, मतलब पोटेंशियल डिफरेंस की। तो कहने का मतलब क्या है, यहाँ से वी जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आई के, यानी कि जो पोटेंशियल डिफरेंस है ना दैट इज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कि यहाँ पर, अ, करंट कितना है, ठीक है। So V by I is equals to constant is equals to R I R. अब देखो यहाँ पर ये ग्राफ किसका दिखा रखा है, यहाँ पर नाइक्रोम वायर का शो कर रखा है, जो कि दिखा रहा है कि जैसे हमारा पोटेंशियल डिफरेंस, देखो यहाँ, अ, यहाँ पर करंट इंक्रीज हुआ तो पोटेंशियल डिफरेंस इंक्रीज हो गया। देखो जैसे जैसे पोटेंशियल डिफरेंस इंक्रीज हो रहा है वैसे करंट इंक्रीज हो रहा है, या आप कह सकते हो जैसे, अ, मतलब करंट इंक्रीज हो रहा है तो पोटेंशियल डिफरेंस इंक्रीज हो रहा है। ये क्या है, लीनियरली वेरी कर रहे हैं ना ये ग्राफ, देखो कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो ये क्या है, ये समझ गए आप, ये क्या है, डायरेक्टली जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, ऐसे जो ग्राफ होते हैं ना वो होते हैं डायरेक्टली प्रोपोर्शनल वाले, ठीक है। तो ये हमारे पास है, आर क्या है, कांस्टेंट है for the given metallic wire at a given temperature and is called resistance. So यहाँ से किसका कॉन्सेप्ट आ गया, रेजिस्टेंस का कॉन्सेप्ट यहाँ से आ गया, ठीक है। तो रेजिस्टेंस आगे चलते हैं। रेजिस्टेंस क्या होता है, रेजिस्टेंस बेसिकली होता है कि एक, एक हमारे पास जो सर्किट होता है ना, तो वहाँ पर अपोजिंग फोर्सेस लगने स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो सर्किट में करंट फ्लो तो करता ही है, वहाँ अपोजिंग फोर्सेस लग जाते हैं, उसी को रेजिस्टेंस कह देते हैं, ठीक है। ऐसा यूनिट क्या है इसकी, ओम है, ठीक है। And it is represented by the Greek symbol, जो कि हमें याद रखना है, ये, ये रेजिस्टेंस का सिंबल है। ओम्स लॉ के according R is equals to V by E, और इसकी यूनिट देखो one volt upon one ampere, ठीक है। मतलब हमारे पास एक क्या थी वी, अ, हमारे पास एक हमारे हमने क्या कर दी, V is equals to I R बना दिया, बना लो इससे आई का फॉर्मूला भी वी बाई are, ठीक है। क्लियर हुआ। It is obvious that the current through a resistance is inversely proportional. अब देखो ये तो ऑब्वियस ही बात है कि भाई जो करंट है that is inversely proportional to the resistance. Inversely proportional क्या होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब है कि जो अगर करंट इंक्रीज कर रहा है यानी कि रेजिस्टेंस कम है। अब देखो हमें क्या है, स्पीड में जाना है, बहुत ही अच्छा एग्जांपल बता रही हूँ। हमारे पास जो है हमें स्पीड में जाना है, let's suppose यहाँ पर हम दिल्ली में रह रहे हैं और दिल्ली से मुझे मान लो, अ, जाना है हिमाचल प्रदेश जाना है, मुझे जाना है मान लो बहुत ही स्पीड में, अ, let's suppose मतलब नॉर्मल स्पीड है लेकिन हाँ थोड़ा जल्दी है जाना है, तो वहाँ क्या होना चाहिए कि रास्ते में जाम नहीं होना चाहिए। अगर जाम नहीं होगा तो हम नॉर्मल स्पीड पर भी आसानी से चल सकते हैं और टाइम पर पहुँच जाएँगे। लेकिन अगर जाम होगा तो हम जो हमारा नॉर्मल टाइम होगा उससे भी कम टाइम पे पहुँचेंगे, मतलब लेट हो जाएँगे, है ना। यही यहाँ पर कह रहे हैं रेजिस्टेंस क्या है, एक तरह से रुकावट है, ठीक है। तो ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, जितनी कम रेजिस्टेंस उतनी जल्दी हम पहुँचेंगे। उसी तरीके से यहाँ पर हमारे पास रेजिस्टेंस और करंट का जो है, अ, रिलेशन है, ठीक है।
तो हायर रेजिस्टेंस जहाँ पर होगी, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जहाँ पर हायर रेजिस्टेंस होगी वहाँ पर क्या होगा, कंडक्टिविटी जो है कम होगी। जहाँ ज़्यादा रेजिस्ट, जहाँ ज़्यादा जाम लगेगा वहाँ से हम जल्दी नहीं पहुँच पाएंगे। रेजिस्टेंस क्या है, एक तरह से जाम ही है, जहाँ ज़्यादा रेजिस्टेंस होगी पुअर कंडक्टर होगा, ठीक है, और पुअर कंडक्टर होगा तो मतलब इंसुलेटर बन जाएगा, इंसुलेटर ही तो होता है पुअर कंडक्टर्स, ठीक है, सो इंसुलेटर बन जाएगा, जस्ट लाइक that. अब रेजिस्टेंस किन किन फैक्टर्स पर डिपेंड करती है, ठीक है, अब रेजिस्टेंस किन किन फैक्टर पर डिपेंड करती है, this is also very important. अब देखो मेरे पास यहाँ से स्टार्ट करते हैं। It is observed that the ammeter, uh, यहाँ से we observe that the resistance of the conductor depends on its length, on its area of cross section, on the nature of material. देखो फर्स्ट पॉइंट किस पे डिपेंड करती है लिखे हुए हैं, ठीक है। तो रेजिस्टेंस जो है, रेजिस्टेंस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है लेंथ के एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है एरिया के, ठीक है। तो यहाँ से फॉर्मूला क्या निकल के आया, लेंथ अपॉन एरिया, ठीक है। तो लेंथ से क्या मतलब है, लेंथ से एक तरह से आप रोड का एग्जांपल ले सकते हो। Let's suppose कि मेरे पास ना एक रोड है बहुत लंबा, ठीक है, बहुत ही लंबा रोड है मेरे पास, लेकिन उसका क्रॉस सेक्शन कम है। तो क्या मतलब मान लो गाड़ियाँ जो है, मान लो एक टाइम पे मतलब, अ, जो भी है हमारे पास बेसिकली मैटर कौन सी चीज़ करती है, ये वाली चीज़ ज़्यादा होनी चाहिए। एरिया जितना ज़्यादा होगा, ठीक है, जितना चौड़ा रोड होगा उतने ही जाम लगने के चांसेस कम है, क्योंकि आसानी से गाड़ियाँ जो है वहाँ से जा सकती हैं, ठीक है। लेकिन लेंथ का, लेंथ का क्या करना है, लेंथ से तो मतलब जब तक यहाँ पर लेंथ मैटर करती है, लेकिन जब तक यहाँ जगह रहेगी गाड़ियों के चलने की, जब भी तो वो चीज़ हो पाएगी ना। So this is the point जहाँ से आप रिलेट कर सकते हो। और ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट होता है, जो यहाँ पर रो लग गया तो रो क्या होता है, रो, ठीक है, रो, रो क्या होता है, rho is called the electrical resistivity. ये क्या है बेसिकली इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी और रेजिस्टेंस में बच्चे जो हैं इस कॉन्सेप्ट में बहुत ही कंफ्यूज रहते हैं, ठीक है, मैक्सिमम टाइम्स देखा है मैंने। तो रेजिस्टेंस क्या होती है, रेजिस्टेंस होती है कि वो कितनी रुकावट पैदा कर रहा है, ठीक है, वो क्या कर रहा है, रुकावट पैदा कर रहा है। और रेजिस्टिविटी है उसकी प्रॉपर्टी, मटेरियल की प्रॉपर्टी है कंडक्टर की, ठीक है। मतलब रेजिस्टिविटी मैटर नहीं करती कि हम कितनी अमाउंट ले रहे हैं उस चीज़ की, उसको तो मटेरियल पे डिपेंड करना है कि ये सिल्वर है, अच्छा ये सिल्वर है, ठीक है, ये सिल्वर है ना, ठीक है, मुझे इतना होना है, ये कॉपर है ना, ठीक है, मुझे इतना होना है, ठीक है, it's like that.
देखो यहाँ पर ये कॉमन यहाँ पर दे रखी है कि कॉपर की इतनी है, सिल्वर की इतनी है, एल्यूमिनियम की इतनी है। अगर ये अमाउंट पे डिपेंड करती तो ऐसे हम थोड़ी ना बता सकते थे, ठीक है। सो SI unit of resistivity क्या है? ओम मीटर, क्योंकि आर इज इक्वल्स टू, चलो यहाँ लिखते हैं आर इज इक्वल्स टू, चलो यहीं से देखते हैं R is equals to rho L upon A. तो रो की निकालनी है हमें एस आई यूनिट, तो देखो रो क्या हो जाएगा, R is equals to rho L upon A. तो R A is equals to rho L, यानी कि रो क्या हो जाएगा R A upon L. Resistivity क्या होती है? Ohm metre square upon metre, metre से मीटर कैंसिल, रेजिस्टिविटी की क्या आ गई? ओम मीटर। क्लियर? तो कैसे आई बता दिया मैंने, ओम मीटर। तो ये डाटा आपको याद रखना है, ये भी लिखेंगे नोटबुक में कि जो मेटल्स होते हैं, मेटल्स और alloys have low, very low resistivity in the range of इतनी तो इतनी लो रेजिस्टिविटी होगी जब भी तो कम रुकावट पैदा करेंगे, कम रुकावट पैदा करेंगे यानी कि करंट आसानी से फ्लो हो पाएगा, इसीलिए वो क्या होता है, good conductor of electricity. Insulators की अगर मैं बात करूँ तो insulators like rubber and glass have resistivity in the order of ten to the power minus two, sorry ten to the power plus twelve to ten to the power seventeen, ठीक है। सो इस ऑर्डर में होते हैं वो, ठीक है। तो both the resistance and resistivity of a material vary with temperature, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। ये अभी के अभी अपनी नोटबुक में लिखना है कि रेजिस्टिविटी और रेजिस्टेंस दोनों ही टेम्परेचर के साथ वेरी करते हैं, ठीक है। सो अगेन एक एग्जाम्पल आ गया, चलो मैं करा देती हूँ आपको। How much current, यानी कि करंट पूछा है, will an electric bulb draw from 220 volt, यानी कि हमें क्या दे दिया, वोल्टेज दी गई है। If resistance, resistance given है 1200 ओम, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, करंट, करंट यानी कि हमसे आई पूछा गया है, तो आई हमें पता है बेसिकली क्या होता है, we by are होता है, ओम्स लॉ से बस निकाल दिया। ये भी निकाल सकते हैं, ये भी सिंपल है, ठीक है। तो ये भी सिंपल आप निकाल के लाना है, 12.4, 5 और 6, ये आपका होमवर्क है। नाउ हम बात करेंगे resistance of a system of resistors, ठीक है। मतलब अब अरेंजमेंट के ऊपर है, इनकी पैरेलल और सीरीज की अरेंजमेंट, ठीक है। तो रेजिस्टेंस इन सीरीज देख लेते हैं, चलिए यहाँ से चलते हैं। You will observe that the potential difference V is equal to the sum of potential difference V1, V2, V3। देखो यहाँ पर मैंने क्या कर दिया, ये रेजिस्टेंस यहाँ पर मैंने सीरीज में लगा दिए, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या पता लगेगा, ये क्या कहना चाह रहे हैं कि जब हम रेजिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे हमें लग, पता लगेगा कि V1, V2 और V3 का जो टोटल रेजिस्टेंस है वो सम आ रहा है V1, V2 और V3 का, ठीक है। This is the point.
ठीक है, अभी मैं पूरा एक्सप्लेन कर दूंगी कैसे आता है। That is total potential difference across a combination of resistance in series. ये पॉइंट दे रखा है कि ये किसके इक्वल होता है, sum of potential differences, individual के पोटेंशियल डिफरेंस। ये पोटेंशियल डिफरेंस को डिनोट करता है, तो इंडिविजुअल के पोटेंशियल डिफरेंस के सम के अकॉर्डिंग। अब चलो डेरिवेशन बता देती हूँ। इलेक्ट्रिक सर्किट जो दिखा रखा है, let I be the current through the circuit, I current ही होता है, ठीक है, तो आई मान लो कि करंट है सर्किट के थ्रू, और यहाँ पर the current through each resistor is also I. It is possible to replace the three resistance joined in a series by an equivalent single resistors of resistance R, such that the potential difference V across it and the current I through the circuit remain the same. ठीक है, मतलब ओवरऑल, अ, प्रेशर वगैरह जो फोर्स वो लगाएगा, जो रेजिस्टेंस वो लगाएगा, वो कांस्टेंट रहनी चाहिए। ठीक है, तो यहाँ से हम ये वाला फॉर्मूला लगा लेंगे V is equals to I R वाला। ठीक है, तो ऑन अप्लाइंग, अब हर एक की हमें क्या करना है, देखो अब इंडिविजुअल, देखो इंडिविजुअल, अब हमारे पास ये फॉर्मूला होता है V is equals to I R, ये मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिया। इंडिविजुअल की अगर अब मैं बात करूँ, इंडिविजुअली हर एक की बात अगर मैं करूँ तो V one, V one, V two, V three, I R one, I R two, I R three. I जो करंट फ्लो हो रहा है, करंट तो अमाउंट फ्लो सेम है करंट के फ्लो की, ठीक है, करंट फ्लो सेम हो रहा है, इसमें कोई अमाउंट वेरी नहीं कर रही। तो resistor R one, are to और R three, I R one, R two और R three from equation twelve point one one. तो I R किसके इक्वल है, अब देखो यहाँ पर देखो ट्वेल्व पॉइंट वन वन में क्या था कि भाई वी क्या है, V one plus V two plus V three, ये मैंने आपको बताया था V is equals to V one plus V two plus V three. तो इस इक्वेशन के अकॉर्डिंग अब V one plus V two plus V three कहा, कहा है अगर मैंने, मतलब क्या हो गया कहने का कि भाई इन तीनों को ऐड कर दो, वही बात हो जाएगी। I R is equals to I R one plus I R two plus I R three, I R is equals to, अब ये वाला कॉन्सेप्ट कैसे है ये बता रही हूँ यहाँ पर, ये वाला पॉइंट, ठीक है, तो यहाँ डायरेक्ट लिख रखा है I R is equals to I common ले लेंगे, ठीक है, तो आई कॉमन लिया ना दोनों साइड, तो आई से आई कैंसिल हो जाएगा, बस बच गया R is equals to R one plus R two plus R three. Clear हो गई सभी को ये डेराइवेशन। तो ये बेसिकली हमें याद रखना है सीरीज कॉम्बिनेशन का, और अभी पैरेलल का भी मैं आपको बता दूंगी। We can conclude that when several resistors are joined in series, the resistance of the combination R S is equal to the sum of their individual resistances. ठीक है, इनके इंडिविजुअल के and is this greater than any individual resistance. तो एक इंडिविजुअल के रेजिस्टेंस से ग्रेटर होता है। देखो मैं एग्जांपल्स पे इतना फोकस नहीं कर रही क्योंकि ऑफ कोर्स एनसीईआरटी ने यहाँ पर सोल्यूशन भी दे रखा है और ये इजी क्वेश्चंस भी होते हैं।
अगर किसी बच्चे को स्पीड मेरी कम लग रही है तो लाइव क्लास के बाद आप रिकॉर्डिंग इसको दोबारा देख लेना, ठीक है। कोई कॉन्सेप्ट रह गया हो तो रिकॉर्डिंग दोबारा देखना और स्पीड इंक्रीज करके देखना। किसी को ज़्यादा ही लग रही है तो आप स्पीड डिक्रीज करके देख लेना। तो अब हम लास्ट कॉन्सेप्ट जो आज की क्लास में कवर करेंगे that will be the resistance in parallel, ठीक है। तो पैरेलल में क्या होगा, अगेन हमें वही काम। अब यहाँ पर जो है ना देखो, यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट ये है क्योंकि सीरीज़ में जब हम गए थे ना तो सीरीज़ में क्या था, करंट वही रहा था, ठीक है, यहीं पर जो भी जुड़ा, लेकिन amount of current flow same था। लेकिन यहाँ से जितना करंट एंट्री मार रहा है ना वो स्टार्टिंग में ही डिवाइड हो जा रहा है, ठीक है। यहीं से करंट क्या है, डिवाइड कर रहा है, ये एक पाथवे बन गया, ये एक, ये एक, ये एक, यानी कि करंट के हिस्से हो गए, करंट डिवाइड कर रहा है और इस कंडीशन में वोल्टेज रहती है सेम। सीरीज़ के केस में वोल्टेज क्या थी, वोल्टेज डिफर कर रही थी और करंट क्या था, सेम था, करंट क्या था, सेम था। इस कंडीशन में मैंने आपको बता दिया करंट सेम क्यों नहीं होता है, तो इसी बात का थोड़ा सा बस आपको ध्यान रखना है, बाकी तो सब सिंपल है, ठीक है। बाकी तो बस आप एक सेकेंड में कर देंगे, समझ आ गया तो आपको। I is equals to V by R P, ये हम सबको पता है कि भाई वी क्या होता है, V is equals to I R, I is equals to V. देखो आई, uh, सबसे पहले अब देखो टोटल यहाँ से स्टार्ट करेंगे, टोटल करंट क्या होगी, I one plus I two plus R three, V is equals to I R. तो यहाँ से हमारे पास क्या हो जाएगा, I is equals to V by R. तो I one is equals to V by R one, V क्या है, सेम है, कांस्टेंट है, वी क्या है, कांस्टेंट है, और रेजिस्टेंस तो चेंज कर ही रहा है, और I one I two I three भी हो रहा है, तो I one upon R one इस तरीके से, मतलब I one और आर वन वेरी करेगा। तो देखो I, I one is equals to V by R one, I two V by R two के, और I three किसके इक्वल है, we by are three के इक्वल है। तो V by R P, P means पूरा प्रोडक्ट का फाइनल देखें तो, तो यहाँ से अब हम मान लो कि तीनों को ऐड कर रहे हैं, तो V by R P is equals to V by R one plus R two plus R three, मतलब वी बाई are three. तो यहाँ से वी को अगेन हम कांस्टेंट वही ले लेंगे जैसा हमने लास्ट कंडीशन में करा था कि V one by R P is equals to V one by R one plus one by R two plus one by R three, वही करके वी से we cancel हो जाएगा और ये फाइनल फॉर्मूला आ जाएगा हमारे पास पैरेलल कॉम्बिनेशन के लिए, ठीक है। पैरेलल कॉम्बिनेशन के लिए किसका फॉर्मूला आ गया, रेजिस्टेंस का। फाइनल रेजिस्टेंस अगर हमें निकालनी है तो यहाँ से क्या क्लियर हो गया कि पैरेलल में reciprocal of the equivalent resistance, a group of resistance is equal to sum of reciprocal का सम होता है।
ठीक है। तो ये एग्जाम्पल्स आप खुद ट्राई करेंगे। एंड फिर जो लास्ट कॉन्सेप्ट रह जाएगा इस चैप्टर से, that is the heating effect of electric current, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट्स रह जाएंगे, इसी के एप्लीकेशंस और इलेक्ट्रिक पावर, ठीक है। सो आज की क्लास में हमने जितना भी पढ़ा, होमवर्क क्या रहेगा वो मैं आपको जल्दी से बता देती हूँ। वैसे तो मैंने साथ साथ बता दिया था, लेकिन फिर से शुरू से बता देती हूँ क्या क्या हमने पढ़ा है, उसी से होमवर्क। पहले तो इस वाले पेज में, जिसको भी इस वाले पेज में देखो, दो से तीन पॉइंट्स तो इसी पेज में थे जो मैंने आपको बताए थे, ठीक है। तो वीडियो की स्टार्टिंग में देख लो, यहाँ से कुछ पॉइंट आपको रह गया हो तो, तो यहाँ से भी होमवर्क मैंने आपको दिया था, ठीक है। और ये फॉर्मूलेस तो आप भाई याद करने ही है, ये पता होना चाहिए, ये एग्जाम्पल्स ट्राई करने हैं, ये क्वेश्चंस ट्राई करने हैं, ठीक है। और फॉर्मूले सभी नोटबुक में होने चाहिए, सभी एसआई यूनिट और फॉर्मूलेस। एंड अगेन ये क्वेश्चंस प्लस मैंने आपको ये कहा था कि भाई ये भी लिखना है और याद करने हैं, ठीक है। सो इसी के साथ अब नेक्स्ट क्लास में करेंगे, ठीक है। बाय।